ये है शीला और देवकी जिनकी शादी एक ही आदमी से हुई थी दरसल देवकी जब शादी के पांस साल बाद भी मा नहीं बन पाई तो मनोहर वंश चलाने के लिए शीला को दूसरी पत्नी बना कर घर ले आया लेकिन फिर एक चमतकार हुआ दो महीने बाद ही शीला और देवकी एक साथ गर्वती हुई और दोनों ने ठीक नौ महीने बाद एक बेटे को जन्म दिया ऐसे ही समय भी था और आज उनके दोनों बेटे शादी लाइक हो गए दोनों ने उनके लिए लड़कियां देखी फिर एकी दिन दोनों भायों की शादी रग दी शादी के मंडप में अरे वह ये सुनैना का लहंगा तो दीपी का पादुकोन के लहंगे जैसा है मुंबई से लाकर दिया क्या शीला तूने इसे ये मेरी बहु है मैं चाहूं तो इसके लिए विदेश से हीरों से जड़ा लहंगा मंगवा दू तभी बीच रस्मों के बीच देव की अपनी बहु से ए रोश्नी ये लहंगा कहां से लिया तुने ये तो मेरी मा का लहंगा है माजी सत्या नाश अब सब के सामने मेरी नाक कट जाएगी तो जड़ा चल मेरे साथ देव की शीला की बहु को नीचा दिखाने के लिए चलती हुई शादी की रस्मों को रोग कर अपनी बहु को अंदर ले जाती है और उसे चांदी के तारों से जड़ा हुआ लहंगा पहना कर बाहर ले आती है जहां सब उसे देखते रह जाते है तब तक शीला जल्दी से शादी करवा कर अपने बेटे बहु को घर ले आती है और उनका ग्रेफ प्रवेश करवाने लगती है अब आज पहले होगा मेरी बहु का ग्रेफ प्रवेश फिर बन जाएगी वो उस देवकी की बहु की जिठानी हमेशा से मुझ पर अपना रॉब दिखाती थी ना इस घर में पहले आने का अब पता चलेगा उसे रुख जाओ मा साहिल को आने दो हम दोनों ने भले ही अलग-अलग कोक से जन्म लिया है लेकिन हम दोनों पैदा एक ही दिन हुए थे और शाधी भी एक साथ ही हुई है तो आज हमारा ग्रिह प्रवेश भी साथ में ही होगा मेरे लिए मेरे जिगर का टुकड़ा है वो तभी साहिल भी रोश्नी के साथ आ जाता है विशाल अगर छोटी मा का मान है तो तुम दोनों पहले ग्रिह प्रवेश कर लो मुझे कोई प्रवेश नहीं है इस तरह शीला के बेटे बहु घर में पहले प्रवेश कर जाते है जिससे शीला की बहु सुझैन बन जाती है उस घर की जेठानी फिर साहिल और रोश्नी का भी ग्रिह प्रवेश होता है अरे तु रुख जा पहले पहले तु तुम दोनों एक ही कमरे में रह लेते थे लेकिन अब तुम्हारी पत्नी आ गई है इसलिए दोनों को अब एक एक कमरा मिलेगा एक के हिस्से में बड़ा कमरा आएगा और एक के हिस्से में छोटा तो जेठानी बनने के नाते मेरी बहु का पहला हक है ये बताने का कि उसे कौन सा कमरा चाहिए शीला अपनी बहु को आँख मार देती है ये दी एक रोश्नी जट से कहती है मुझे तो बड़ा कमरा ही चाहिए कुछ याद आया देव की दीदी जब मैं इस घर में प्याह कर आय थी तो आपने बड़े कमरे पर डेरा डाल लिया था और मुझे छोटे कमरे में ही गुजारा करना पड़ा था हाँ तो तुने तो बस कमरा लिया लेकिन जो मैंने अपना पती तुझे दिया उसका क्या एक सौतन के साथ एक ही घर में रहना कैसा लगता है कोई मुझसे पूछे हाँ तो मैं कौन सी खुश थी तुम्हारे साथ रहकर जैसे तैसे करके जिन्दगी काट ली जाओ बच्चो तुम अपने अपने कमरे में शिफ्ट कर लो घर में आई नई दुलहने सारी रात अपने अपने पतियों के असामान शिफ्ट करने में लग गई जिससे उन्हें सुबह के पांच बच जाते हैं अगले तेरे उनके मुधिखाई होती है महले की सभी औरते उनके घर आती है अब जल्दी से तुम सब हमारी बहूं का घुंगट उठा कर बताओ कि जादा सुन्दर बहू आखिर किस की आई है मेरी या इस शीला की सबसे पहले कमला दोनों बहूं के घुंगट उठाती है जिसे देखते ही कमला की नजर बड़ी बहू के गले के हार पर जाती है लगता है सरलाका की सारे गहने शीला कोई देकर चली गई खांदानी हार तो बड़ी बहू के पास है लगता है रोश्णी को कुछ मिलाई नहीं हे ए रोश्नी मैंने तुझे चार-चार सोने के हार दिये थे तुने वो क्यों नहीं पहने फिर देव की अंदर से अपनी गहनी लेकर आती है और अपनी बहु को मूर्ती की तरह सजा देती है इस तरह हर वक्त दोनों बहुं के बीच कॉमपोटिशन चलता ही जाता है ऐसे ही श पती हैरान रह जाते हैं और वो अगले दो दिन तक घर नहीं लोटते हैं ये देख वो सब बहुत परिशान होते हैं जब दो दिन बाद वो घर लोटते हैं तो मेरे बच्चों कहां चले गए थे तुम दोनों हम ये घर छोड़कर चले गए थे क्योंकि हम ऐसी औरतों के आप दोनों के कारण हुआ है जब से इस घर में बहु बन कर आए हैं हर चीज के लिए हम दोनों के बीच कॉमपटीशन ही हो रहा है ठक गई थी हम दोनों सासों की बाते सुनते सुनते पहला किसका बच्चा होगा बहु तुम कब बच्चा दोगी इसलिए हमें घर में अब वो कभी उन दोनों में भेदभाव नहीं करती और अब सब मिलकर एक साथ खुशी खुशी रहते हैं। अब क्या मुझे पार्टी करने के लिए आपसे पर्मिशन लेनी होगी माजी। अरे बहु शादी तो नालाइकों की मैं करवा दूँ पर उन दोनों निकमों से शादी आखिर करेगा कौन। शहर की कोई लड़की तो निकमों से शादी करने से रही। तो माजी पिर गाउं की ही कोई लड़किया ले आए। अगर शहर की लड़की के चक्कर में रही तो ऐसा ना हो कि दोनों देवरों की उम्र ढ़ल जाए और गाउं की लड़की भी ना मिले फिर उन्हें। तुम सही कह रही हो बहू, अब भले ही मुझे गाउं की लड़कियों को ही बहू क्यों ना बनाना पड़े, लेकिन अब मैं उन दोनों की शादी करके ही रहूंगी अगले दिन ही राजरानी अपने पंडित को बुलाती है और अपने दोनों बेटों के लिए लड़की ढूणने के लिए कहती है कुछी दिनों में पंडित एक ही गाउं की दो लड़कियों, रेश्मा और कोमल का रिष्टा लेकर आता है दोनों ही लड़कियां दिखने में खूबसूरत थी इसलिए उनकी फोटो देखकर राजरानी जट से शादी के लिए हाँ कर देती है और फिर दो महीने के अंदर ही उन दोनों को अपनी बहु बना कर घर ले आती है राजरानी उनकी आरती उतारते हुए कहती है हमारे घर में दोनों नई बहुँ का स्वागत है अब अपने पैर से कलश गिरा कर ग्रेप रवेश करो बहुरानी आज से ये घर हमारे साथ साथ तुम्हारा भी है अरे मोरी मैया ये तो कितना बड़ा घर है इतना बड़ा तो अपने गाउं का पंचायाद घर भी नहीं है क्योरी कोमल सही काना हमने सोटा का सच कहा दिदी हमको तो ऐसा लागत है जैसे मैं खुली आखों से कवनों सपना देख रही हूँ उन दोनों को इतना खुश देख कर एक तो राजरानी खुश हो जाती है लेकिन उन्हें क्या पता था कि उनके घर आई ये गाउं की बहुए आगे क्या-क्या कारणामे दिखाएंगी अरी मोरी मैया ये अलमारी यहां रखी हुई है हम तो सारे घर में इसे ढूंड रहे थे पर पता नहीं ये जेठानी जी ने इसमें इतनी सारी सबजियां और फल काहें रखे हैं रेश्मा जल्दी से उसमें से सारा सामान निकालती है और अपने सारे कपड़े उसमें रख देती है अरे बहु ये तुम क्या कर रही हो माजी हम अपने कपड़े अलमारी में लगा रहे हैं लेकिन मंचली बहु ये अलमारी नहीं फ्रेज है फ्रेज हो का बिमारी है बहु इसमें कपड़े नहीं बलकि फल, सबजियां, दूद और पेने का ठंडा पानी रखा जाता है अरी मोरी मैया तब इने तो हम कहें कि ये ठंडी और लाइट वाले अलमारी तो हम पहली बार देखे हैं उधर कोमल अपने हाथ में फूलों की माला लेकर इंग्लिस टॉयलेट पर चढ़ाते हुए उसके आगे हाथ जोड कर खड़ी हो जाती है तब ही एकता उसके पास आती है और कहती है अरे कुमल ये तुम क्या कर रही हो तुमको दिखता ना है का जेठानी जी, हम इसको प्रेनाम कर रहे हैं तुम पागल हो गई हो क्या, भला टॉयलेट को कोई हार पहना कर उसको प्रेनाम करता है क्या आप नहीं जानती जेठानी जी, हमरे पूरे गाउं में ये टॉयलेट नहीं है हमको तो संडास के लिए रात में भी जंगल जाना पड़ता था हमरे लिए तो ये बड़ी ही कमाल की चीज है जेठानी जी, तुम सच मुच में गाउं की गवार हो हाई मोरी महिया, इन सामानों में तो कितनी धूल मिट्टी जमाए लागत है सासुमा और जेठानी जी इसकी बिलकुल भी सफाई नहीं रखती है हमरी जेठानी को तो खुद की पताई करने से ही फुरसत कहां है, जो इन सब पर ध्यान दे अब हम इसको ऐसा चमकाएंगी कि सब की आँख खुली की खुली रह जाएगी हाँ इतना कहकर रिश्मा वो सारा सामान उठा कर बातरूम में ले जाती है और वाशिंग मशीन में पारी डाल कर धोने के लिए डाल देती है तभी उसमें से जोर-जोर की आवाज आने लगती है हाई मुरी मैया, लागत है भूकम पाने वाला है हमको जल्दी से जाकर टेबल के नीचे छुप जाना चाहिए नहीं तो कहीं ये घर हमरे उपर ही ना गिर जाए रेश्मा जल्दी से जाकर टेबल के नीचे छुप जाती है तभी मशीन की आवाज सुनकर राजरानी वहां आती है ये मशीन इतनी जोर से आवाज क्यों कर रही है राजरानी भाग कर वाशिंग मशीन के पास जाती है और उसे बंद कर देती है हे भगवान ये हो क्या रहा इस घर में फ्रिज में कपड़े रखे जा रहे हैं, मशीन में लैप्टॉप धुल रहा है टॉलेट को माला पहनाई जा रहे है पता नहीं क्या होगा मेरे इस घर का राजरानी रेश्मा को आवाज लगाती है और कहती है रेश्मा बहू, जी सासुमा, हम यहाँ छुपे हैं इस टेबल के नीचे लेकिन तुम वहाँ क्यों छुपी हुई हो सासुमा भूकंप आए वाला है आप भी हमरे साथ छुप जा नहीं तो यह भूकंप कही हैं आपको भी ना ले डूबे कोई भूकंप नहीं आ रहा है जल्दी से टेबल के नीचे से बाहर आओ का हुआ, भूकंप चला गया क्या तभी वहाँ एक तो और कोमल भी आ जाती है और राजरानी उनको सारी बात बताती है अरे तुम दोनों गवार हो क्या तुम दोनों की वज़े से हमारा लाखों का नुकसान हो गया हे भगवान पता नहीं कहां से यह गवार हमारे पल्ले पड़ गई मैंने सोचा था घर में दो बहू और आ जाएंगी तो मेरी सारी सिरदर्दी खत्म हो जाएगी लेकिन मुझे क्या पता कि गवार से अपनी बेटों की शादी करने के बाद मेरी सिरदर्दी और बढ़ जाएगी अपनी सास और जिठानी के ताने सुनकर कोमल और रेश्मा की आँखों में आसुआ जाते हैं साथ ही उन्हें अपने किये पर पच्टावा भी होता है कोमल रोते हुए अपनी सास से कहती है सासुमा हम दुनों गाउं से आई है हमरे पूरे गाउं में कोनों के घरी सब सामार नहीं है यह से हमको नहीं पता कि इनका इस्तेमाल कई से करना है हमने यह सब जान बुच के नहीं किया हमको माफ कर दीजिए जिठानी जी, सासुमा हम गाउं से आई है तो शेहर की तौर तरीके सीखने में हमको थोड़ा सबेत लगेगा न अंजाने में ही सही, पर हमसे लाखों का नुकसान तो हुआ है न उसके लिए हमको बहुत शर्मिंदगी है अगर आप हमें सेहर के तौर तरीके सिखा देंगी तो हम सब अच्छे से कर पाएंगे अपसे तुम्हारी ये बड़ी बहन अपनी दोनों छोटी बहनों को शेहर के सभी तौर तरीके सिखाएगी हम ही पागल थे जो बिना तुम्हें कुछ समझाए ही तुम पर चिल्लाते रहे अपसे हम मिलकर तुम दोनों को शेहर के सभी तौर तरीके समझाएगे कुछी दिनों में उन दोनों के पहनावे से लेकर उनकी बोली तक और काम में काफी बदलावा जाता है और वो दोनों जल्द ही सही सलीके से काम करना सीख जाती है